स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में। तो भाई आज आप देख सकते हैं हमारे साथ है tata harrier facelift का आर्मी एडिशन। जी हाँ, मैं मजाक कर रहा हूँ, ये आर्मी एडिशन तो नहीं है, लेकिन बेसिकली एडवेंचर एडिशन का सिग्नेचर कलर है जिसका नाम है सीवुड ग्रीन कलर। लेकिन भाई इसका लुक एंड फील ऐसा लग रहा है कि भाई जैसे कि हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं एक इच्छा होती है कि हम भी एक आर्मी एडिशन की गाड़ी में बैठ पाएँ, तो भाई इसको जब आप खरीदेंगे तो ऐसे लगेगा कि आपने मिलिट्री की या फिर आर्मी की गाड़ी खरीद रखी है। तो भाई आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी आर्मी एडिशन के बारे में। तो सबसे पहले प्राइस का आइडिया दे देता हूं मैं आपको। तो स्क्रीन पे आप सारे ही वेरिएंट्स के प्राइसेस देख सकते हैं। एंड जो वेरिएंट आज हमारे साथ है उसके बारे में बात करें तो यह एडवेंचर एडिशन, स्पेशली इसका मैनुअल ट्रांसमिशन वाला वेरिएंट जिसका एक्स शोरूम प्राइस है 20.19 लाख रुपीज़। तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक मेरे साथ। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि अगर आप एडवेंचर एडिशन खरीदते हैं तो क्या-क्या फीचर्स आपको मिल जाते हैं, एंड भाई कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है harrier का, जो कि अभी तक मुझे नहीं लगता कि आपने किसी और चैनल पे देखा होगा। तो भाई ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बने रहिए इस वीडियो में अंत तक मेरे साथ। मिलते हैं आपसे इंट्रो के बाद। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात कर लेते हैं tata harrier के एडवेंचर वेरिएंट के बारे में डिटेल में। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कंप्लीट फ्रंट प्रोफाइल एंड भाई सीवुड ग्रीन कलर आपको कैसा लग रहा है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी फीचर्स के बारे में बात करें तो जी हाँ, इस वेरिएंट में भी आपको कनेक्टेड एलईडी डीआरएल्स यानी कि डे टाइम रनिंग लाइट्स मिल जाती हैं, लेकिन वेलकम फंक्शन नहीं मिलेगा। नेक्स्ट बात करें टर्न इंडिकेटर्स के बारे में, तो जी हाँ, इस वेरिएंट में आपको डुअल पर्पस टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। तो लाइक आप देख सकते हैं ये आपको टर्न इंडिकेटर्स मिल जाएंगे एंड इसी असेंबली में डीआरएल्स यानी कि डे टाइम रनिंग लाइट्स मिल जाती हैं। नेक्स्ट बात करें हेडलैम्प्स के बारे में, तो अगेन आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाएंगे एंड साथ ही साथ फॉग लैम्प्स भी आपको एलईडी की फॉर्म में मिल जाते हैं। फॉग लैम्प्स असेंबली में आप देख सकते हैं फंक्शनल आपको एयर वेंट्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट बात करें फ्रंट ग्रिल के बारे में, तो ये आप देख सकते हैं काफ़ी स्टाइलिश फ्रंट ग्रिल, जहाँ पे मिडल में मिल जाता है टाटा का लोगो, लेकिन लोगो के नीचे आपको यहाँ पे प्रोविजन तो मिलता है लेकिन कैमरा नहीं मिलेगा, क्योंकि इस वेरिएंट में 360 डिग्री कैमरा का फीचर नहीं मिलेगा। एंड ना ही आपको फ्रंट बम्पर में पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। बाकी आप देख सकते हैं सिल्वर कलर फिनिशिंग में स्किड प्लेट्स। तो ये तो बात हुई फ्रंट प्रोफाइल के बारे में, और चलिए बात कर लेते हैं अब साइड प्रोफाइल के बारे में। और चलिए बात कर लेते हैं अब साइड प्रोफाइल के बारे में। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कंप्लीट साइड प्रोफाइल का लुक। एंड भाई फीचर्स के बारे में बात करूं तो मेजर डिफरेंस जो आपको देखने को मिलेगा वो मिलेगा इसके अलॉय व्हील्स में। तो जी हाँ, यहाँ पर आपको एडवेंचर वेरिएंट में मिल जाते हैं 17 इंचेस के मशीन का डुअल टोन फिनिशिंग में अलॉय व्हील्स। एंड भाई अलॉय व्हील का डिज़ाइन आपको प्रीवियस जनरेशन वाली harrier की याद दिलाएगा। तो एक बार आप देख सकते हैं कंप्लीट अलॉय व्हील का डिज़ाइन। बाकी व्हील प्रोफाइल के बारे में बात करूँ तो ये आप देख सकते हैं व्हील प्रोफाइल 235 बाई 65 R16 profile के आपको टायर्स मिल जाते हैं, जहाँ पे फ्रंट में डिस्क एंड रेयर में ड्रम टाइप ब्रेक्स मिलते हैं। व्हील आर्क पे आप देख सकते हैं क्लैडिंग मिल जाएगी, 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। बाकी आप देख सकते हैं डोर पे harrier की ब्रांडिंग मिल जाती है।
O के बारे में बात करें तो जी हाँ यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर फिनिशिंग में इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल ओ मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे भाई आपको कोई 360 डिग्री कैमरा वगैरह नहीं मिलेगा। आप टर्न इंडिकेटर्स देख सकते हैं। डोर हैंडल आपको बॉडी कलर्ड मिलते हैं, जहाँ पे ड्राइवर साइड डोर हैंडल पे आपको रिक्वेस्ट बटन सेंसर मिल जाएगा। बाकी बी पिलर ब्लैकड आउट दिया गया है। ऊपर आप देख सकते हैं रूफ रेल्स जो कि अगेन ब्लैक कलर फिनिशिंग में मिलती हैं। एंड भाई इस वेरिएंट में आपको सनरूफ नहीं मिलेगी। बाकी हाँ शार्क फिन एंटीना आप देख सकते हैं। 50 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। रेयर में मैंने आपको बताया ड्रम टाइप के ब्रेक्स मिलेंगे। तो ये तो बात हुई साइड प्रोफ़ाइल के बारे में। और चलिए बात कर लेते हैं अब रेयर प्रोफ़ाइल के बारे में। और चलिए बात कर लेते हैं अब रेयर प्रोफ़ाइल के बारे में। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं harrier के एडवेंचर वेरिएंट की कंप्लीट रेयर प्रोफ़ाइल। यहाँ पे भी आपको भाई कनेक्टेड एलईडी टेल लैंप्स मिल जाते हैं। एंड फीचर के बारे में बात करें तो ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा। रेयर स्पॉइलर में हाई माउंटेड ब्रेक लाइट्स मिल जाएँगी। रेयर विंडशील्ड में वाइपर वॉशर डिफॉगर मिल जाता है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं एलईडी टेल लैंप्स जो कि ऑल न्यू डिज़ाइन के साथ आपको मिलने वाले हैं, जहाँ पे टाटा ने इसको नाम दिया है parametric LED tail lamps. Connected आपको एलईडी टेल लाइट्स मिल जाती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं टाटा के लोगों के नीचे आपको रिवर्स पार्किंग असिस्टेंस के लिए कैमरा मिल जाता है। बूट गेट पे आप देख सकते हैं harrier की ब्रांडिंग मिल जाएगी। रिवर्स पार्किंग असिस्टेंस के लिए रेयर बम्पर में दो आपको पार्किंग सेंसर्स मिल जाएँगे। साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, रिवर्स लैंप आपको मिल जाएँगे दोनों साइड। एंड यहाँ पे भी आप देखेंगे तो फंक्शनल आपको एयर कर्टेन्स मिल जाती हैं। एंड बूट स्पेस का आइडिया दूँ, वैसे बूट स्पेस तो सिमिलर ही मिलता है, आप चाहें harrier को कोई भी वेरिएंट खरीदें 445 लीटर्स का आपको बूट स्पेस मिल जाता है। जहाँ पे सबसे पहले तो आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी आपको पार्सल ट्रे मिल जाएगी। जो रेयर सीट्स हैं वो 60-40 रेशियो में स्प्लिटेबल एंड फोल्डेबल मिलती है, जिसकी वजह से आपका बूट स्पेस और इंक्रीज हो जाता है अगर आप चाहते हैं तो। यहाँ पे आपको कोई स्पीकर वगैरह नहीं मिलेगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लाइट्स मिल जाएँगी, यूटिलिटी हुक्स मिल जाते हैं और स्पेयर व्हील आपको नीचे मिल जाता है। तो ये तो बात हुई बूट स्पेस के बारे में। बूट को क्लोज़ करने के लिए मैनुअली ही आपको इस तरीके से बूट को क्लोज़ करना पड़ेगा। तो ये तो बात हुई रेयर प्रोफाइल के बारे में। और चलिए बात कर लेते हैं अब इंटीरियर्स के बारे में। चलिए बात कर लेते हैं अब इंटीरियर्स के बारे में। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ड्राइवर साइड डोर हैंडल पे आपको रिक्वेस्ट बटन सेंसर मिल जाएगा। एंड इंटीरियर्स के बारे में बात करें डिटेल में तो ये आप देख सकते हैं ड्राइवर साइड डोर, जहाँ पे आपको ब्लैक एंड ब्राउन कलर के इंटीरियर्स मिल जाएँगे, डुअल टोन फिनिशिंग मिलती है। एंड भाई जैसे कि मैंने आपको फियरलेस वेरिएंट में दिखाया था, सनलिट येलो कलर वाले इंटीरियर्स मिलते थे आपको, चाहे आप कोई सा भी वेरिएंट लें। सिमिलरली अगर आप एडवेंचर persona का कोई भी वेरिएंट लेंगे तो वहाँ पर आपको ये ब्राउन कलर के इंटीरियर्स की फिनिशिंग मिल जाएगी। बाकी फीचर्स के बारे में बात करें तो ये आप देख सकते हैं ए पिलर माउंटेड आपको ओ के लिए कंट्रोल्स मिल जाएँगे, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल ओ मिलते हैं। डार्क क्रोम फिनिशिंग में आपको डोर ओपनर मिल जाएगा। चारों आपको पावर विंडोज मिलती हैं, जहाँ पे driver side power window auto up auto down feature के साथ आएगी। नीचे आप देख सकते हैं डोर पॉकेट्स मिल जाएँगी। एंड ये है एडवेंचर वेरिएंट का complete front dashboard, dual tone finishing में आपको डैशबोर्ड मिलता है ब्लैक एंड ब्राउन कलर का।
And बात करें driver and co driver seats के बारे में तो अगेन आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं। हाइट एडजस्टेबल आपको ड्राइवर सीट मिलेगी, जहाँ पे आप देख सकते हैं सीट अपॉल्स्ट्री एंड भाई थ्रेडिंग आप देखेंगे तो अगेन ब्राउन कलर की थ्रेडिंग मिलती है आपको। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि भाई अटेंशन टू डिटेल काफ़ी अच्छे रखा है टाटा मोटर्स ने। बाकी आप ये देख सकते हैं driver side AC vent engine start stop button आपको इस वेरिएंट में भी मिलता है। आपको यहाँ पे वुडन फिनिशिंग मिल जाएगी। आज हमारे साथ मैनुअल ट्रांसमिशन वाला वेरिएंट है तो आप देख सकते हैं तीन पैडल। और चलिए अंदर बैठते हैं और बात कर लेते हैं डिटेल में अब इंटीरियर्स के बारे में। और अभी मैं बैठ चुका हूँ ड्राइवर सीट पे तो सबसे पहले आप देख सकते हैं complete front dashboard adventure variant का। तो सबसे पहले मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताओ तो ये ब्लैक एंड ब्राउन कलर के जो इंटीरियर्स हैं वो आपको कैसे लग रहे हैं? क्योंकि भाई लास्ट वीडियो में सनलिट येलो कलर के इंटीरियर्स आपको ग्रे कलर में या फिर व्हाइट कलर में जो मिलते थे, उससे आप काफ़ी नाखुश थे। तो मुझे ये बताओ कि अगर आप एडवेंचर persona खरीदेंगे और आपको इस कलर के इंटीरियर्स मिलेंगे तो आपको कैसा लगेगा? बाकी फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले मैं आपको की फॉब दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं की फॉब इसके अंदर आपको कार को लॉक अनलॉक करने के साथ साथ follow me home headlamp and boot gate को ओपन करने के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। स्टीयरिंग व्हील के बारे में बात करें तो flat bottom all new steering wheel मिलता है, जहाँ पे टाटा का लोगो इल्यूमिनेट होता है एंड ये टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट के साथ आएगा। चलिए मैं आपको एक बार इग्निशन ऑन करके दिखाता हूँ। तो जैसे ही आप इग्निशन ऑन करेंगे, आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस आता है steering wheel, instrument cluster and साथ ही साथ इंफोटेनमेंट सिस्टम का। स्टीयरिंग व्हील पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल मिल जाएंगे, like volume up down, call cutter and receive, voice command के एंड मोड वगैरह चेंज करने के एंड राइट हैंड साइड आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाता है। साथ ही साथ एमआईडी को कंट्रोल करने के लिए ये आपको बटन मिलता है। ये आप देख सकते हैं हेडलैम्प के कंट्रोल मिल जाएंगे एंड साथ ही साथ वाइपर के। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाता है 10.25 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जहाँ पे काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन शो हो जाती है। लाइक अभी आप देख सकते हैं मीडिया की इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। ये आप देख सकते हैं current trip, trip A, trip B, notification कोई होगी तो वो यहाँ पे शो हो जाएगी। सेटिंग कुछ आप करना चाहें सेटिंग कर सकते हैं। ट्रिप इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, instant fuel efficiency, distance to empty, trip A. Vehicle information में आप देख सकते हैं टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिल जाता है, power and torque representation, G force meter, service reminder, DEF level, navigation. आप देख सकते हैं अपने फ़ोन को आप कनेक्ट करेंगे तो नेविगेशन आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे भी देख सकते हैं। कंपास, ये मीडिया की इन्फॉर्मेशन, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे शो हो जाती है। तो ये तो बात हुई इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। नेक्स्ट बात करें इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में, तो जी हाँ, यहाँ पर आपको मिल जाता है 10.25 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, जो कि wireless Android Auto Apple CarPlay को सपोर्ट करता है। ये आप देख सकते हैं सारी ऐप्स आपको मिल जाती है, Android Auto, Apple CarPlay, climate वगैरह मिल जाएगा। क्लाइमेट में लेकिन हाँ, अपर मॉडल्स में आपको डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको सिंगल जोन ही मिलेगा। तो ये सारी ऐप्स आपको मिल जाती हैं, काफ़ी रिस्पॉन्सिव आपको टच स्क्रीन मिल जाती है। एंड चलिए मैं आपको एक बार रिवर्स गियर डाल के रिवर्स पार्किंग कैमरे की क्वालिटी भी दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कैमरा एंड सेंसर्स दोनों की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। अगर आप खाली कैमरे की क्वालिटी चाहते हैं फुल स्क्रीन पे कैमरा भी देख सकते हैं। भाई हाँ, कंपेरेटिवली अगर आप टॉप एंड मॉडल देखेंगे तो उसके कंपैरिजन में जो आपको कैमरे की क्वालिटी वो इतनी अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन हाँ, अपना पर्पस सॉल्व कर देती है।
तो ये आप देख सकते हैं, ये तो बात हुई कैमरे के बारे में। बाकी ऐप्स मैंने ऑलरेडी आपको दिखा दी, कुछ कस्टमाइज़ करना चाहें तो आप कस्टमाइज़ वगैरह भी कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं एसी वेंट्स मिल जाएंगे यहाँ पे आपको। और अगर आप ध्यान से देखेंगे ना, डैशबोर्ड पे आप देख सकते हैं ब्लैक कलर फिनिशिंग में ये वुडन टाइप की फिनिशिंग दी गई है, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है, क्योंकि ब्लैक एंड ब्राउन कलर का जो इंटीरियर है उसको एक ही प्रीमियम टच देता है। बाकी कैपेसिटिव टच टाइप के आपको कंट्रोल मिल जाते हैं एसी के, यहाँ पे ये फैन स्पीड के लिए एंड ये टेम्परेचर वगैरह के लिए मिल जाएगा। बाकी एम्बियंट लाइट भी आप देख सकते हैं, एम्बियंट लाइट आपको मिल जाएगी ऑल ओवर द डैशबोर्ड। नीचे आप देख सकते हैं सॉफ्ट पैडिंग, ब्राउन कलर की threading, USB type A and type C के आपको चार्जिंग पोर्ट्स मिल जाते हैं एंड तीन आपको ड्राइविंग मोड भी मिल जाएंगे, जिसकी इंडिकेशन आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे भी शो हो जाती है।
Wet mode is activated. Rough road mode is activated. City drive mode activated.
इसके साथ ही साथ इको एंड स्पोर्ट्स मोड भी आपको मिल जाते हैं।
Economy drive mode activated. Sport drive mode activated.
तो ये सारे आपको ड्राइविंग मोड्स मिल जाते हैं। नेक्स्ट आप देख सकते हैं आज हमारे साथ है मैनुअल ट्रांसमिशन वाला वेरिएंट, तो गियर ट्रांसमिशन लीवर आप देख सकते हैं, सिक्स स्पीड यूनिट मिलती है। एंड भाई हैंड ब्रेक्स के बारे में बात करें तो इसको देख के आपको पुराने वाले harrier की याद आने वाली है। तो एरो स्टाइल में आपको जो हैंड ब्रेक्स मिलते थे वो आपको मिल जाते हैं एडवेंचर वेरिएंट में। पीछे आप देख सकते हैं दो कप होल्डर्स, साथ ही साथ आर्मरेस्ट एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कूल्ड आर्मरेस्ट मिलता है, ट्वेल्व वोल्ट का एक्सेसरी सॉकेट मिल जाएगा, USB type A and type C के आपको चार्जिंग पोर्ट्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट बात करें को ड्राइवर साइड डैशबोर्ड के बारे में, तो लुक आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी स्पेस मिल जाती है, ग्लव बॉक्स में लाइट मिल जाती है, सेफ्टी का काफ़ी अच्छा ध्यान रखा गया है, सिक्स एयरबैग्स आपको स्टैंडर्ड मिल जाते हैं, को ड्राइवर साइड सनशेड आपको सिंपल मिलता है। एंड ये आप देख सकते हैं कैबिन लाइट्स, एलईडी आपको लाइट्स मिल जाती हैं, पैसेंजर साइड एयरबैग को आप ऑफ कर सकते हैं, manual day night IRVM. And भाई इस वेरिएंट में आपको सनरूफ नहीं मिलती, तो आप देख सकते हैं रूफ वाइट कलर में आपको रूफ मिल जाएगी। एंड ड्राइवर साइड सनशेड भी आपको सिंपल मिलता है। तो ये तो बात हुई फ्रंट कैबिन के बारे में। रियर पैसेंजर कैबिन के बारे में बात करें तो सबसे पहले आप देख सकते हैं रियर पैसेंजर साइड डोर, यहाँ पे भी ब्लैक एंड ब्राउन कलर के आपको इंटीरियर्स मिल जाएंगे। एंड भाई टाटा मोटर्स ने कस्टमर्स का काफ़ी अच्छा ध्यान रखा है, क्योंकि यहाँ पे आपको इस वेरिएंट में भी मैनुअल ब्लाइंड्स मिल जाते हैं। बाकी आप देख सकते हैं डार्क क्रोम फिनिशिंग में आपको डोर ओपनर मिल जाएगा, डोर आर्मरेस्ट पे पावर विंडोज मिल जाती हैं, नीचे आप देख सकते हैं डोर पॉकेट्स मिल जाती हैं। एंड ये है रियर पैसेंजर कैबिन, एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट मिल जाते हैं, रियर पैसेंजर्स के कंफर्ट के लिए आपको आर्मरेस्ट मिल जाएगा कप होल्डर्स के साथ। साथ ही साथ आप देख सकते हैं airbags, total six airbag standard मिलते हैं, ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया। रियर पैसेंजर्स के लिए पिलर माउंटेड आपको एसी वेंट्स मिल जाएंगे। एंड वही कुछ इस तरीके का लुक आता है फ्रंट डैशबोर्ड का रियर पैसेंजर कैबिन से। इंजन के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाता है Kryotec two litre turbocharge diesel engine, जो कि 170 P S of power and 350 N M का टॉर्क जनरेट करता है।
तो कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। और अगर आपको किसी भी रीज़न की वजह से वीडियो पसंद आती है या मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएँ, क्योंकि भाई लास्ट दो साल से सिर्फ मेरे एक हज़ार सब्सक्राइबर ही बढ़े हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप ऐसे ही मेरा एक्सक्लूसिव कंटेंट देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करूंगा। तो गाड़ी चलाते समय सीट बेल्ट और बाइक चलाते समय हेलमेट लगाने में बिल्कुल ना शर्माएं, ये आप ही की सेफ्टी के लिए है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, थैंक यू.